नमस्कार, जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news. Jharkhand के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल Rajendra institute of medical science यानी रिम्स अपनी कुव्यवस्था के कारण हमेशा चर्चा में बना रहता है। कहने को तो अस्पताल में सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन जमीनी स्तर पर मामला कुछ और ही है। एक बार फिर रिम्स की खबरें अखबारों की सुर्खियां बन रही हैं। रिम्स से मानवता को शर्मसार करने का एक मामला सामने आया है। रिम्स का हाल तो किसी से नहीं छुपा है। अस्पताल में इलाज कराने गए लोगों को कभी बेड नहीं मिलता है तो कभी अस्पताल में साफ सफाई ही नहीं रहती। जीते जी तो अस्पताल में मरीजों को चैन नहीं मिल रहा है और अब मरने के बाद भी शांति नहीं मिल पा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक रिम्स का मॉर्चरी यानी मुर्दा घर के सभी फ्रीजर लगभग खराब हो चुके हैं। पचास में से केवल चार फ्रीजर काम कर रहे हैं, जिसके कारण मॉर्चरी में रखी लाशें सड़ जा रही हैं। इतना ही नहीं, आगे हम जो बताने जा रहे हैं वो सुनकर शायद आपकी रूह कांप उठेगी। मॉर्चरी के खराब होने की वजह से सिर्फ लाशें सड़ नहीं रही, बल्कि अब इन लाशों को कीड़े मकोड़े खाने लगे हैं और इन सड़ती शवों के कारण चारों तरफ दुर्गंध फैल गई है, जिससे आने जाने वाले लोगों को परेशानी हो रही है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस मॉर्चरी का कूलिंग कंपार्टमेंट साल 2019 में लगभग एक करोड़ बीस हजार रुपए की लागत से बनाया गया था। सिर्फ चार सालों में ही मॉर्चरी का हाल बेहाल हो गया है। जानकारी के मुताबिक मॉर्चरी बीते दस महीने से काम नहीं कर रहा है। बीते कुछ महीनों से राज्य की लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल खड़े हो रहे हैं और अब राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्था की स्थिति भी दयनीय नजर आ रही है। अब सरकार के सामने विधि व्यवस्था के साथ स्वास्थ्य व्यवस्था को भी सुधारने की बड़ी चुनौती है। सरकार के साथ साथ इसके पीछे अस्पताल प्रबंधन की भी बहुत बड़ी लापरवाही है। अखबार दैनिक भास्कर की रिपोर्ट की माने तो शव की दुर्दशा का सबसे बड़ा कारण यह है कि रिम्स प्रबंधन के पास मॉर्चरी में खराब फ्रीजर की मरम्मत के लिए आठ लाख रुपए तक नहीं है। वहीं तीन दिन पहले अस्पताल की मुख्य बिल्डिंग की फॉल सीलिंग के लिए साठ लाख का टेंडर निकाला गया है, लेकिन प्रबंधन इस फ्रीजर की मरम्मत के लिए आठ लाख रुपए खर्च नहीं कर पा रही है। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि रिम्स का सालाना बजट तकरीबन चार सौ करोड़ का है, फिर भी अस्पताल की स्थिति काफी चिंताजनक है। रिम्स प्रबंधन के पास मॉर्चरी में फ्रीजर खराब होने की सूचना कई दिनों से है। इसके बाद भी इसे ठीक कराने की दिशा में अब तक कोई पहल नहीं की गई है। बीते फरवरी महीने में रिम्स की मॉर्चरी में शव की स्थिति जानकर आप सकते में आ जाएंगे। बता दें कि फरवरी महीने तक कुछ शवों की स्थिति ऐसी थी कि उसका कुछ हिस्सा डिकम्पोज होकर बह गया है, जिसके बाद शव की पहचान कर पाना लगभग मुश्किल हो गया है। फिलहाल राहत की बात यह है कि रिम्स के निदेशक डॉक्टर आर के गुप्ता ने कहा है, जो भी उपकरण खराब हैं उनकी मरम्मत के लिए वर्क ऑर्डर हो चुका है। जल्द ही एजेंसी के इंजीनियर इसे दुरुस्त करेंगे। दोबारा कूलिंग कंपार्टमेंट खराब होते ही तत्काल दुरुस्त करा लिया जाएगा।
हम उम्मीद करते हैं कि निदेशक अपनी बातों पर अमल जरूर करेंगे। न केवल फ्रीजर बल्कि पूरे रिम्स अस्पताल की व्यवस्था पर जल्द से जल्द सुधार हो, ताकि इलाज की उम्मीद से दूर दराज से पहुंचे मरीजों को अच्छी और सुविधाजनक इलाज मिल सके। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहें the fourth pillar dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे Facebook, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।